नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आयुष्मान भव अभियान की शुरुआत। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने देश भर में स्वास्थ्य सेवाओं की पहुंच को सुलभ बनाने के लिए दूरदर्शी स्वास्थ्य कार्यक्रम आयुष्मान भव अभियान का बुधवार को ऑनलाइन शुभारंभ किया है। इस मौके पर उन्होंने कहा है कि जब हर व्यक्ति, हर परिवार स्वस्थ रहेगा तभी स्वस्थ भारत के निर्माण का संकल्प पूरा होगा। यही आयुष्मान भव कार्यक्रम का भी लक्ष्य है। केंद्र एवं राज्य सरकार की सहभागिता इतने बड़े लक्ष्य को हासिल करने में मददगार होगी। आड्रे हाउस Ranchi में आयोजित इस वर्चुअल कार्यक्रम में Jharkhand से इस अभियान का शुभारंभ राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने किया है। बता दें, इस अवसर पर राज्यपाल श्री सीपी राधाकृष्णन ने कहा है कि आयुष्मान भव अभियान सिर्फ एक कथन मात्र नहीं है, यह एक मार्गदर्शन करने वाला सिद्धांत है जिसमें स्वस्थ जीवन जीने का सार शामिल है। यह एक प्राचीन संस्कृति शब्द है जिसका अर्थ है कि आप लंबे समय तक जीवित रहें और स्वस्थ रहें। उन्होंने कहा है कि आयुष्मान भव कार्यक्रम प्रत्येक लाभुक तक पहुंचाने के लिए राष्ट्रीय स्तर पर संचालित विभिन्न स्वास्थ्य योजनाओं के प्रभावी क्रियान्वयन को सुनिश्चित करने की दिशा में एक व्यापक पहल है। इस अभियान का उद्देश्य लोगों तक स्वास्थ्य सेवाओं की पहुंच सुनिश्चित कराना है। डेंगू की रोकथाम के लिए सरकारी निजी अस्पताल में 20 बेड करे रिजर्व। राज्य के सभी सरकारी अस्पतालों के साथ साथ निजी अस्पतालों में भी डेंगू के मरीजों के इलाज के लिए डेंगू वार्ड, आइसोलेशन वार्ड के रूप में 20 से 30 बेड सुरक्षित किए जाएंगे। साथ ही सभी आवश्यक दवाएं भी उपलब्ध रहेंगी। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिन्हा ने राज्य के सभी उपायुक्तों को इस बाबत निर्देश जारी किए हैं। उन्होंने निर्देश दिया है कि जिस क्षेत्र में मच्छर जनित रोगियों की सूचना मिलेगी वहां निगरानी टीम भेजकर एक्टिव केस सर्च के लिए घर घर जाकर फीवर सर्वे किया जाएगा। सर्वे में मिले संदिग्ध मरीजों की लाइन लिस्ट बनाकर जांचोपरांत डेंगू, चिकुनगुनिया व जापानीज इंसेफ्लाइटिस के मरीज का केस बेस्ड सर्विलांस भी किया जाएगा। अपर मुख्य सचिव ने कहा है कि रिम्स Ranchi, पीएमसीएच धनबाद व एमजीएम जमशेदपुर के अलावा सदर अस्पताल Ranchi, जमशेदपुर, चाईबासा, साहेबगंज, हजारीबाग, पलामू, dumka, गोड्डा व सिमडेगा को सेंटिनल सर्विलांस अस्पताल के रूप में चिन्हित किया गया है। कश्मीर में कर्नल मेजर समेत चार शहीद, Cm Hemant ने दी श्रद्धांजलि। जम्मू कश्मीर में आतंकियों से मुठभेड़ में बुधवार को सेना के कर्नल समेत चार जवान शहीद हो गए हैं। एक जवान लापता भी है। हमले की जिम्मेवारी लश्कर ए तैयबा से जुड़े प्रतिबंधित आतंकी संगठन द रेजिस्टेंट फ्रंट ने ली है।
इधर Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने चार जाबाजों के शहीद होने पर उन्हें श्रद्धांजलि दी है। इससे पूर्व सेना के अधिकारियों ने बताया है कि अनंतनाग जिले के कोकेरनाग में सुबह मुठभेड़ हुई। आतंकियों की घेराबंदी करते हुए उन्नीस राष्ट्रीय राइफल के कमांडिंग अफसर चंडीगढ़ के कर्नल मनप्रीत सिंह, पानीपत के मेजर आशीष और एक अन्य जवान शहीद हो गए हैं। जगरनाथ महतो के सपने पूर्ण करना हमारी जिम्मेदारी, Cm Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से उनके आवासीय कार्यालय में बुधवार को उत्पाद एवं मद्य निषेध मंत्री बेबी देवी ने मुलाकात की। उन्होंने डुमरी उपचुनाव में मिली जीत को लेकर Cm Hemant सोरेन का आभार जताया। सीएम ने बेबी देवी को जीत की बधाई देते हुए कहा है कि स्वर्गीय जगरनाथ महतो के सपनों को पूरा करना हम सभी की नैतिक जिम्मेदारी है। हमारी सरकार उनके आदर्श एवं विचार को आत्मसात करते हुए समस्त झारखंडियों की खुशहाली के लिए प्रतिबद्धता के साथ कार्य कर रही है। जगन्नाथ महतो के सपनों को पूरा कर समृद्ध Jharkhand बनाना ही उन्हें सच्ची श्रद्धांजलि होगी। सीबीएसई बोर्ड दसवीं बारहवीं परीक्षा के लिए एडिशनल सैंपल पेपर किया जारी। सीबीएसई ने दसवीं बारहवीं की परीक्षार्थियों के लिए नया एडिशनल प्रैक्टिस पेपर जारी किया है। यह नई शिक्षा नीति व पूर्व में किए गए प्रश्न पत्र के पैटर्न में बदलाव पर आधारित है। प्रैक्टिस पेपर संपूर्ण पाठ्यक्रम पर आधारित है। इसमें सभी भाग की संख्या, प्रश्नों के प्रकार और प्रश्न पत्र का ओवरऑल स्ट्रक्चर शामिल है। इसमें 50 प्रतिशत प्रश्न योग्यता आधारित भी है। सीबीएसई ने कहा है कि विद्यार्थी CBSE academic dot N I C dot in पर सीबीएसई एडिशनल पेपर दो हज़ार तेईस चौबीस डाउनलोड कर सकते हैं। देवघर में बिना हेलमेट पकड़े गए 10 पुलिसकर्मी, दोगुना जुर्माना। सड़क सुरक्षा को लेकर सुप्रीम कोर्ट के निर्देश का अनुपालन कराने के उद्देश्य से देवघर में यातायात पुलिस ने चेकिंग अभियान की शुरुआत मंगलवार को सत्संग चौक के समीप से की है। अभियान के पहले दिन ही यातायात पुलिस ने 10 पुलिसकर्मियों को बिना हेलमेट पकड़ा। इन सभी पुलिसकर्मियों की बाइक जब्त कर थाना लाई गई। वहीं सभी से बिना हेलमेट के दोगुने फाइन दो दो हजार रुपये ऑनलाइन जमा कराया गया। सभी पुलिसकर्मियों का लाइसेंस भी जब्त कर लिया गया है। पुलिसकर्मियों की जब्त की गई बाइक में मालवाहक गाड़ी में लोड कर यातायात थाना मंगवाया गया। साथ ही सभी पुलिसकर्मियों का लाइसेंस तीन तीन माह के लिए निलंबित कर दिए गए हैं। परिवहन कार्यालय को प्रतिवेदन भेजा जा रहा है। रघुवर दास का हेमंत सोरेन पर निशाना, कहा वादा भूल रहे हैं। बीजेपी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने पीएम आवास योजना से संबंधित मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के बयान पर कई प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री अपने बयान से जनता को दिग्भ्रमित कर रहे हैं। केंद्र सरकार ने आवास पोर्टल पर डाले गए सभी आवासों की सूची को स्वीकृति प्रदान की है। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री को केंद्र सरकार पर आरोप लगाने के पहले अपने गिरेबान में झांकना चाहिए।
पूर्व सीएम रघुवर दास ने कहा है कि Cm Hemant सोरेन बताए कि सरकार बनने पर गरीबों के लिए तीन कमरे का सुविधायुक्त आवास बनाकर देने समय उनकी बड़ी घोषणा का क्या हुआ। साथ ही सवाल उठाते हुए कहा है कि कहा गया वो घोषणा जिसमें बेटे के लिए अलग कमरा, माँ व पिता के लिए अलग कमरे के अलावा रसोई, शौचालय, पानी आदि सुविधा से युक्त आवास देने की बात उन्होंने अपने संकल्प पत्र में कही थी। पश्चिमी सिंहभूम के जगन्नाथपुर के खेत में नर हाथी का शव मिला। Jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम जिले के जगन्नाथपुर थाना क्षेत्र अंतर्गत कासीरा गांव के माटगुट्टू क्षेत्र के एक खेत में दो दांत वाले एक नर हाथी का शव बुधवार सुबह बरामद हुआ है। घटना की सूचना जगन्नाथपुर थाने के पुलिस व वन विभाग के कर्मी को ग्रामीणों ने दे दी है। इधर हाथी का शव पाए जाने की सूचना जंगल में आग की तरह फैल जाने के बाद आसपास गांव के ग्रामीण मृत हाथी को देखने पहुंचे। मृत हाथी के दोनों दांत सुरक्षित हैं। ग्रामीण सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार नर हाथी की मृत्यु कैसे हुई है यह अभी भी रहस्य बना हुआ है। 16 से 18 सितंबर तक सीडब्ल्यूसी की बैठक। कांग्रेस चुनावी मोड में आ गई है। लोकसभा और विधानसभा चुनाव को लेकर कार्यकर्ताओं को अलर्ट कर दिया गया है। इसी को लेकर हैदराबाद में सीडब्ल्यूसी की बैठक 16 से 18 सितंबर तक होने वाली है, जिसमें आगे की रणनीति पर चर्चा होगी। बता दें, अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी ने लोकसभा चुनाव के साथ साथ विधानसभा चुनाव की तैयारी तेज कर दी है। वैसे राज्य जहां जहां विधानसभा चुनाव होने हैं, वहां के कार्यकर्ताओं और समर्थकों को अलर्ट कर दिया गया है। इसी को लेकर हैदराबाद में कांग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठक की गई है। उग्रवादी संगठनों के नाम पर मांगी जा रही फेक रंगदारी। राजधानी में फेक रंगदारी के मामले लगातार सामने आ रहे हैं। बड़े गैंगस्टर, टीपीसी और पीएलएफआई जैसे उग्रवादी संगठनों के नाम पर छोटे अपराधी भी रंगदारी मांग कर दहशत फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। कई मामलों में तो जिस व्यक्ति से रंगदारी मांगी गई है, उसमें आरोपी उनके नज़दीकी ही निकले हैं, जिन्होंने लालच में आकर रंगदारी मांगी और सलाखों के पीछे भी पहुंच गए। बता दें, अमन साव, अमन सिंह, अखिलेश सिंह, सुजीत सिन्हा, टीपीसी और पीएलएफआई ये वैसे नाम हैं जिसके नाम पर अगर किसी कारोबारी को धमकी भरा कॉल आ गए तो सामने वालों की हवा गुम हो जाती है। Jharkhand को जल्द मिलेंगे इकतीस सौ बीस शिक्षक। Jharkhand को जल्द ही इकतीस सौ बीस शिक्षक मिलने वाले हैं। 10 सितंबर तक हुए पीजीटी परीक्षा का परिणाम अक्टूबर के पहले सप्ताह में जारी करने की बात कही जा रही है। आयोग की तरफ से इसे लेकर जोर शोर से तैयारी की जा रही है। बता दें, प्लस टू शिक्षकों की कमी से जूझ रहे सरकारी स्कूलों के लिए अच्छी खबर है। अक्टूबर में राज्य को विभिन्न विषयों के इकतीस सौ बीस नए प्लस टू शिक्षक मिलने वाले हैं। इसे लेकर Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा चल रही नियुक्ति प्रक्रिया अंतिम चरण में है। 18 अगस्त से 10 सितंबर तक आयोजित किए गए ऑनलाइन परीक्षा का परिणाम आयोग के द्वारा अक्टूबर के प्रथम सप्ताह में जारी करने की तैयारी की जा रही है।
कोल इंडिया में ट्रेनी अफसरों के 560 पदों पर बहाली। कोल इंडिया में ट्रेनी अफसरों के 560 पदों पर बहाली निकली है। गेट स्कोर 2023 के आधार पर यह बहाली होगी। उम्मीदवार कोल इंडिया के आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। बता दें, कोल इंडिया में ट्रेनी अफसरों की बहाली निकली है, जिसमें 560 ई टू ग्रेड के अफसरों की बहाली के लिए कोल इंडिया की बहाली के लिए आवेदन मांगे गए हैं। यह बहाली गेट स्कोर 2023 के आधार पर होगी। गेट परीक्षा पास करने वाले अभ्यर्थी इस बहाली के लिए आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि 12 अक्टूबर है। चेक बाउंस मामले में अमीषा पटेल की कोर्ट में हुई सुनवाई। चेक बाउंस मामले में धोखाधड़ी के आरोपों का सामना कर रही अभिनेत्री अमीषा पटेल की Ranchi सिविल कोर्ट में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान उनके खिलाफ शिकायत दर्ज करने वाले अजय कुमार सिंह की ओर से गवाही दर्ज की गई। इस दौरान बचाव पक्ष के वकील ने भी सवाल जवाब किए। अब इस मामले में अगली गवाही 20 सितंबर को होगी। इससे पहले 26 जुलाई को हुई सुनवाई में अभिनेत्री को पाँच सौ रुपये का हर्जाना भरने का कोर्ट ने आदेश दिया था। सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ Jharkhand में पीएचडी प्रवेश परीक्षा का सिलेबस जारी। सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ Jharkhand में इस वर्ष पीएचडी कार्यक्रम में नामांकन के लिए होने वाली पीएचडी प्रवेश परीक्षा के लिए सिलेबस जारी किया गया है। इच्छुक उम्मीदवार सीयूजे की वेबसाइट पर जाकर सिलेबस देख सकते हैं। बता दें कि सीयूजे में इस बार पीएचडी प्रोग्राम में नामांकन के लिए सीयूजे आरईटी 2023 का आयोजन किया जा रहा है। सीयूजे आरईटी 2023 में आवेदन करने की अंतिम तिथि 20 सितंबर है। जो अभ्यर्थी सीयूजे से पीएचडी करना चाहते हैं वे सीयूजे की वेबसाइट पर जाकर अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। गोड्डा में गर्भ में पल रहे जीवित बच्चे को मृत बताकर सात हजार रुपये की ठगी। गोड्डा जिले के देवडांड थाना क्षेत्र के बांझी गांव के रहने वाले मोहम्मद हसीब अंसारी ने पोडियाहाट सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र की जीएनएम पर इलाज के नाम पर जबरन उगाही का आरोप लगाया है। मोहम्मद हबीब अंसारी का कहना है कि उनकी गर्भवती पुत्रवधू के पेट में पल रहे शिशु को खराब बताकर जीएनएम ने वास कराने के नाम पर उनसे सात हजार रुपये लिए हैं। इसकी शिकायत उन्होंने गोड्डा के civil surgeon doctor Anant Kumar Jha से की है। सिविल सर्जन को आवेदन के माध्यम से बताया है कि वह बीते 28 अगस्त को गर्भवती पुत्रवधू को लेकर रूटीन चेकअप के लिए पोडियाहाट सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र गए थे। वहां डॉक्टर ने कुछ दवाइयां और जांच लिखी, दवा देकर दोनों घर आ गए। वहीं 3 सितंबर को घर में कामकाज के दौरान भारी सामान उठाने के कारण महिला को ब्लीडिंग हुई। वह पुनः उसे सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र लेकर गए। वहां जीएनएम गंगोत्री कुमारी ड्यूटी पर थी। उसे समस्या से अवगत कराया गया। उसने रोगी पर्ची नहीं बनाया।
गुमला सिमडेगा हजारीबाग में होगा महाझींगा मछली का पालन। गुमला सिमडेगा व हजारीबाग जिले में पायलट प्रोजेक्ट के तहत महाझींगा मछली का पालन होगा। इसको लेकर पहल शुरू कर दी गई है। एससी एसटी वर्ग के मत्स्य पालक किसानों से महाझींगा का पालन कराया जाएगा। मत्स्य विभाग ने केंद्रीय अंतरस्थलीय मत्स्यिकी अनुसंधान संस्थान बैरकपुर कोलकाता के सहयोग से Jharkhand के जलाशयों में महाझींगा संवर्धन के माध्यम से जनजातीय समुदायों की आजीविका में सुधार के लिए पहल की है। आईसीएआर के प्रिंसिपल साइंटिस्ट ए के दास ने मत्स्य पालक किसानों को प्रेरित करते हुए कहा है कि Jharkhand का केज कल्चर पूरे देश में नंबर वन पर है। इंडिया की पहली संयुक्त महारैली भोपाल में होगी। विपक्षी दलों के गठबंधन इंडिया ने फैसला किया है कि अगले महीने से देश भर में गठबंधन की जनसभाएं शुरू होंगी। पहली जनसभा भोपाल में अक्टूबर के पहले सप्ताह में होगी। यह निर्णय बुधवार को शरद पवार के दिल्ली स्थित आवास पर गठबंधन के समन्वय समिति की पहली बैठक में लिया गया। कांग्रेस के संगठन महासचिव और समन्वय समिति सदस्य के सी वेणुगोपाल ने बताया है कि भोपाल की रैली महंगाई, बेरोजगारी और भ्रष्टाचार के खिलाफ होगी। बैठक में तय हुआ है कि सीटों के तालमेल में जल्द अंतिम रूप दिया जाएगा। वहीं सरकार पर जातिगत जनगणना कराने का दबाव भी बनाया जाएगा। धन्यवाद।